अस्सलाम वालेकुम। चलिए आज की इस वीडियो में हम लोग समझ लेते हैं उर्दू का अगला चैप्टर, चैप्टर नंबर 22, जिसका नाम है Khada dinner. ये एक कविता यानी कि नज़्म तो है, लेकिन ज़रीफ़ाना या फिर मज़ाहिया नज़्म है, मतलब मज़ेदार नज़्म है। ज़रीफ़ाना मतलब होता है मज़ेदार, मज़ाहिया मतलब जिसको सुनकर पढ़कर हंसी आए। तो Khada dinner एक ऐसा नज़्म है जिसको सुनकर या फिर पढ़कर क्या होगा, हंसी आएगा, आप लोगों को मज़ा आएगा। ठीक है, ये क्या है, ज़रीफ़ाना या फिर मज़ाहिया, दोनों का मतलब ज़रीफ़ाना बोलिए या फिर मज़ाहिया बोलिए। ठीक है, अब चलिए ज़रा देख लेते हैं इसके मुसन्निफ़ के बारे में। Khada dinner नाम के चैप्टर के जो लेखक है यानी कि मुसन्निफ़ है वो है Sayyed mohammad jafri. ठीक है, इनका जो असल नाम है वो Sayyed mohammad jafri है और इसी नाम से मशहूर हुए, मतलब इनका और कोई नाम है, बस एक नाम याद रखना है, Sayyed mohammad jafri. ठीक है, इनकी पैदाइश हुई 1905 ईस्वी को लाहौर में। इनके वालिद का नाम सैयद मोहम्मद अली जाफ़री है, मतलब इनके पिताजी का नाम सैयद मोहम्मद अली जाफ़री, लेकिन इनका नाम क्या है, Sayyed mohammad jafri, और इनके वालिद में सिर्फ अली लग गया है, सैयद मोहम्मद अली जाफ़री। ठीक है, ये याद रखना है। आगे देखिए, इनकी तालीम व तरबियत फूफी के ज़ेर साया में हुई, मतलब इनका जो एजुकेशन रहा वो इनकी फूफी ने दी। ठीक है, ये एक मज़ाहिया शायर है, मतलब ऐसी शेर व शायरी ये लिखा करते हैं जिसको पढ़कर हंसी आए। ठीक है, मज़ाहिया शायर मतलब हास्य शायर, मतलब हंसाने वाला शायर, ऐसी शेर व शायरी लिखे जिससे पढ़कर हंसी आए। ठीक है, आगे देखिए, इन्होंने इब्तदा में अरबी, फ़ारसी और अंग्रेज़ी की तालीम हासिल की, मतलब शुरू शुरू में इन्होंने अरबी, फ़ारसी और इंग्लिश की तालीम हासिल की, एजुकेशन लिया। फिर 1922 ईस्वी में मैट्रिक किया। ठीक है, और फिर हिंदी मज़ामीन यानी कि हिंदी के साथ बीएससी की डिग्री हासिल की। उसके बाद आर्ट्स की तरफ मुतवज्जा हुए, आर्ट्स लिया उन्होंने, और फ़ारसी में एमए करने के बाद अंग्रेज़ी में भी क्या किए, एमए किए, इंग्लिश में भी एमए कर लिया उन्होंने। ठीक है, तस्वीर कशी, ख़ताती और मिसूरी से भी दिलचस्पी थी, यानी कि फ़ोटोग्राफी, ख़त लिखना और पेंटिंग से भी इनका काफ़ी दिलचस्पी था, और इसी वजह से अब्दुल रहमान चुगताई और फ़िरोज़ुद्दीन जैसे महान आर्टिस्टों से इन्होंने क्या किया, मतलब आर्ट सीखा, फ़ोटोग्राफी का, पेंटिंग का, ख़त लिखने का आर्ट सीखा, फ़न सीखा। ठीक है, किन इन दोनों से। ठीक है, इनकी एक मज़ाहिया शायरी है जो आप लोगों के बुक में दिया है, शुख़ तहरीर। ठीक है, मज़ाहिया शायरी मतलब जिसको पढ़कर मज़ा आए, हंसी आए, ये क्या है, शुख़ तहरीर आप लोगों के बुक में दिया है, इसको याद रखेंगे। और Sayyed mohammad jafri का इंतकाल हो गया 7 जनवरी 1976 ईस्वी को। तो ये हो गया Sayyed mohammad jafri के बारे में कुछ डिटेल्स जो आप लोगों को याद रखना है। इस पर आप लोग ध्यान नहीं दीजिए, इसको मैं बताऊंगी कि ये क्या मैं लिखी हूँ। ठीक है, अब चलिए ज़रा समझते हैं Khada dinner नज़्म को और मज़ा लेते हैं, देखते हैं इसमें क्या हंसी वाला बात है। Khada dinner पहले समझिए, खाना Khada dinner किसे कहते हैं।
आजकल एक नया सिस्टम आया है शादी बारातों में, क्या हो रहा है कि मेज़ पर खाना बना कर रखा गया रह रहा है और उसमें खड़ा होकर आपको जितना चाहे उतना लेकर और आप खड़ा होकर खाइए या फिर बैठ कर खाइए। मतलब ज़्यादातर लोगों को देखा जाता है कि वो खड़े होकर जितना हो सके अपने मन से जितना हो सके ले ले और खड़ा होकर खाते हैं, ठीक है। तो इसी चीज़ को क्या किया गया है, इस नज़्म में sauyedmohammadjafri ने लिखा है, ठीक है। डिनर का मतलब होता है रात का खाना, तो ऐसा रात का खाना जिसमें क्या हो, खड़ा होकर खाया जाए, मेज़ पर मतलब सारा खाना रखा हो, अपने मन से जितना चाहो उतना लो और खड़ा होकर खाओ, ठीक है। इसी बात का मतलब sauyedmohammadjafri इसमें जिक्र की है नज़्म में। तो चलिए मैं दरख्शा का बुक ले लेती हूँ और चैप्टर नंबर 22 निकालती हूँ। देखिए तो आ गया Khada dinner. चलिए देखते हैं कि शुरू शुरू में sauyedmohammadjafri क्या लिखे हैं। Khada dinner है गरीबुल दयार खाते हैं, बने हुए शतरे बेमहार खाते हैं और अपनी मेज़ पर होकर सवार खाते हैं, कुछ ऐसी शान से जैसे उधार खाते हैं। शिकम गरीबों की, गरीब की यूँ फर्स्ट एड होती है, डिनर की साय में फ़ौजी परेड होती है। देखिए इस पूरे लाइन में sauyedmohammadjafri क्या बता रहे हैं कि खाना डि-, Khada dinner ऐसे लोग खा रहे हैं जैसे कि गरीब लोग खाते हैं, मतलब इसमें बेलगाम ऊँट की तरह खा रहे हैं लोग खड़ा होकर, और कुछ लोग हैं जो मेज़ पर सवार होकर खा रहे हैं, मतलब मेज़ पर बैठ कर खा रहे हैं, लेकिन कुछ लोग बेलगाम ऊँट की तरह खड़ा होकर खाते ही जा रहे हैं, खाते ही जा रहे हैं, कुछ ऐसी शान से जैसे उधार खा रहे हैं, मतलब ऐसी शान से खा रहे हैं जैसे कि उधार खा रहे हैं। मतलब गरीबों की फर्स्ट एड होती है, डिनर के साय में फौजी परेड होती है। मतलब बोल रहे हैं कि ऐसा मतलब इसके लिए खाने के लिए दौड़ा दौड़ी हो रहा है, खड़ा होकर खाया जा रहा है, मुझको दो मुझको दो। इस खड़े डिनर को देखकर ऐसे लग रहा है जैसे कि खाने के लिए, डिनर के लिए लोग फौजी परेड कर रहे हैं, इधर से उधर, उधर से इधर, मतलब दौड़ लगा रहे हैं, ठीक है, परेड कर रहे हैं। आगे देखिए क्या लिखे हैं sauyedmohammadjafri। खड़े हैं मेज़ किनारे जो एक प्लेट लिए, उन्हीं के कोफ्ते अपने लिए लपेट लिए, इधर उधर के जो खाने थे सब समेट लिए, खड़ा था पीछे सौ में रह गया प्लेट लिए, यह मेज़ हो गई खाली अब और क्या होगा, पुलाव खाएंगे ऐबा फातिहा होगा। मतलब बोल रहे हैं कि खड़े हैं मेज़ किनारे एक प्लेट लिए, क्या बोल रहे हैं कि लोग मेज़ के किनारे प्लेट लेकर खड़े हुए हैं, लाइन में लगे हैं, उन्हीं ने कोफ्ते अपने लिए लपेट लिए, जिसका नंबर आया वो अपने लिए कोफ्ते मतलब जो जो लेना था वो लपेट लिए अपने क्या अपने प्लेट में। इधर उधर के जो खाने थे सब समेट लिए, जो भी उनको खाने का मन कर रहा था वो सब अपने प्लेट में रख लिए, ठीक है। खड़ा था पीछे सौ में रह गया। अब ये अपने आप को बोल रहे हैं sauyedmohammadjafri, मैं उसी के लाइन में खड़ा था सबसे पीछे, मैं खड़ा का खड़ा ही रह गया, पीछे ही रह गया, यह मेज़ हो गई खाली और क्या होगा, मतलब सब ख़त्म हो गया, मैं पीछे का पीछे ही रह गया, अब क्या होगा। थी एक मुर्ग की टांग और रकीब ले भागा, मेरा नसीब भी जागा पर देर से जागा, कबाब उठाया तो उसमें लिपट गया धागा, डिनर ये क्या है ना पीछे है जिसके ना आगे, यह क्या खबर थी मैं आया था जब डिनर खाने, हकीकतों को संभाले हुए हुए हैं अफसाने। मतलब इस लाइन में, इस पूरे लाइन में Sayyed mohammad jafri बोल रहे हैं कि एक मुर्ग की टांग थी, उसको मतलब दूसरे ने लेकर भाग गया, मतलब मैं जाने वाला था लेने लेकिन दूसरा कोई ले लिया, मेरा नसीब भी जागा पर देर से जागा, मतलब मेरा नंबर भी आया खाना लेने का लेकिन देर से आया। कबाब उठाया, मतलब एक जाकर मैं जब मेरा नंबर आया तो मैंने कबाब उठाया तो उसमें लिपट गया धागा, मतलब उसमें धागा था। डिनर ये क्या के ना पीछे, मतलब ये कैसा डिनर है कि जिसके आगे ना पीछे, मतलब चारों तरफ लोग घूम ही रहे, घूम घूम कर खा रहे हैं, ठीक है। ये क्या खबर थी मैं आया था जब डिनर खाने, मतलब Sayyed mohammad jafri गए थे डिनर खाने तो मतलब वो देख कर चौंक गए कि ये कैसा मतलब डिनर खिलाया जा रहा है दौड़ा दौड़ा कर, मतलब अपने से लोग, ठीक है। हकीकतों को संभाले हुए हैं अफसाने। अब जो भी उसमें हकीकत देखने को मिला, रियलिटी देखने को मिला, अब आगे उन्होंने लिखा है, क्या लिखा है, हकीकतों का ना कहना ज़माना साजी है, यह शख्स देखने में बड़ा नमाजी है, यही उड़ाएगा मुर्गी जो मोटी ताज़ी है, डिनर ये क्या है यह घोड़ी दौड़ की सी बाजी है, लगाई भूख में महमीज़ जिसने पार हुआ, नहीं तो मेरी तरह से डिनर में ख्वार हुआ। मतलब इस लाइन में बोल रहे हैं कि मैं वहाँ पर गया था तो मतलब रियलिटी देखकर मैं चौंक गया। ए-, एक शख्स था जो बहुत बड़ा नमाजी दिख रहा था लेकिन खाने में बहुत आगे था, एकदम खा रहा था, ऐसे लग रहा है कि, कि वही मुर्गी उड़ाएगा, ये मोटी ताज़ी मुर्गी थी, पूरा उसको खा ही जाएगा, ठीक है। डिनर यह क्या है, यह घोड़ी दौड़ की सी बाजी है, मतलब ये कैसा डिनर है जिसमें लोग घोड़े की तरह दौड़ दौड़ कर खा रहे हैं, ठीक है। इसमें दो, इसमें दो, हमको भी दो, हमको भी दो, ठीक है। लगाई भूख में महमीज़ जिसने पार हुआ, मतलब जिसको भूख लगी है और जिसने हरकत की, एक्टिविटी दिखाई खाने को लेने के लिए, उस-, उसने दौड़ लगाई, मेहनत की, तो उसको खाना मिल जाएगा। लेकिन मेरे तरह अगर कोई इंसान मिल जाए तो उसको तो बिना खाए हुए निकलना पड़ेगा, ठीक है। आगे देखिए वो लास्ट में क्या लिखे हैं, वह एक मेज़ ख़वातीन गर्द सफ़ आरा, लबों से उनके रवा गुफ्तगू का फवारा, मैं एक गोशे में सहमा खड़ा हूँ बेचारा, कि ये हटे तो उठाऊँ मैं नान का पारा, असीर हल्का खुबा जो मुर्ग व माही है, तो हम शहीद सितम हाय कम निगाही हैं। मतलब इस पूरे लाइन में Sayyed mohammad jafri बता रहे हैं कि वहाँ पर एक मेज़ है, टेबल है, और उस मेज़ के चारों तरफ ख़वातीन हैं, मतलब बहुत सारी औरतें हैं, ठीक है। और जहाँ पर बहुत सारी औरतें होती हैं उनके लबों पर तो गुफ्तगू का फवारा रहता ही है, मतलब कन्वर्सेशन, बातचीत होता ही है और बहुत लंबा बातचीत होता है। तो फिर मैं एक गोसे में सहमा खड़ा हूँ बेचारा, मतलब मैं चुपचाप खड़ा हूँ, सहमा खड़ा हूँ कि कब हटे, मतलब ये औरतें कब हटे कि मैं जाकर नान का पारा उठाऊँ। नान का पारा वही नान रोटी आप लोग देखे होंगे ना, नान रोटी, तो मैं ना-, नान का पारा उठाऊँ।
असीर हल्के खुबा जो मुर्ग व माही है तो हम शहीद से तमहाए कम निगाही। मतलब इस लाइन में बोल रहे हैं कि मुर्ग और मछली के लिए जो चारों तरफ से लोग खड़े हुए हैं लेने के लिए, इतनी भीड़ है, मैं सोच रहा हूँ कब ये लोग हटेंगे, कोई जगह ही नहीं है, ऐसा लग रहा है कि बिना कुछ खाए पिए निकल जाना पड़ेगा, ठीक है। और इसी के साथ आप लोगों का ये नज़्म जो है वो कंप्लीट होता है। कितना अच्छा तरीके से मजाक उड़ाए है खड़ा Khada dinner का sauyedmohammadjafri, कोई दिक्कत नहीं है। इसका क्वेश्चन आंसर हम लोग देख लेते हैं। मारूजी सवालात हैं, यानी कि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है। सबसे पहला सवाल है, sauyedmohammadjafri की सन पैदाइश क्या है? सन पैदाइश उन्नीस सौ पाँच ईस्वी में, अलिफ, ऑप्शन नंबर ए लगा दीजिएगा, उन्नीस सौ पाँच ईस्वी है, ठीक है। दूसरा सवाल है, sauyedmohammadjafri के वालिद का नाम क्या था? तो sauyedmohammadjafri के वालिद का नाम सैयद मोहम्मद अली जाफ़री, तो ये कितना नंबर ऑप्शन में है? बी, ठीक है, बे, तो बे बी ऑप्शन बी लगा दीजिएगा। तीसरा सवाल है, sauyedmohammadjafri कहाँ पैदा हुए? तो वो लाहौर में पैदा हुए थे, तो ऑप्शन नंबर बी में लाहौर है, ये टिक कर दीजिएगा। चार नंबर सवाल है, sauyedmohammadjafri के मजमुए का नाम क्या है? सुख़ तहरीर, मज़ाहिया शायरी, ठीक है। तो ये किस में है? ऑप्शन नंबर सी जीम में है, शुख़ तहरीर लगा दीजिएगा। पाँच नंबर सवाल है, दर्ज ज़ैल शुअरा में मज़ाह के शायर कौन है? तो इसका आप लोग लगा दीजिएगा ऑप्शन नंबर बी दिलावर फ़िगार, ठीक है। अब बात आती है मुख्तसर सवालात की, यानी कि लघु उत्तरीय प्रश्न की। सबसे पहला सवाल है, इस नज़्म का ताल्लुक़ किस सिन्फ़ शायरी से है? ये जो आप लोग अभी नज़्म पढ़े Khada dinner, इसका ताल्लुक़ किस सिन्फ़ से है? तो majahiya najm है ये, मतलब मज़ाहिया सिन्फ़ से इसका ताल्लुक़ है। मतलब ऐसा ये नज़्म है जिसको पढ़कर हंसी आए, मज़ा आए, ठीक है। दूसरा सवाल है, ज़ेर निसाब नज़्म में शायर ने खाने के किस तरीक़ेकार की तंज़ का निशाना बनाया है? ठीक है, तो वही बात है, Khada dinner को बताया उन्होंने, Khada dinner का मतलब मजाक उड़ाया है। तीसरा सवाल है, उर्दू के पांच मज़ाहिया शायरों के नाम बताइए। लीजिए, तीसरा नंबर क्या सवाल है? पांच मज़ाहिया शायरों, यानी कि ऐसे शायर जो ऐसे शेर व शायरी लिखा करते हैं जिसको पढ़कर हंसी आए, उन शायरों के नाम बताना है। तो इसीलिए मैं यहाँ पर लिखी हूँ, तीन का आंसर है ये, ठीक है। एक दो तीन चार पाँच शायर शायर का नाम बताना है जो मज़ाहिया शेर व शायरी किया करते हैं, मतलब हंसने वाली शेर व शायरी लिखा करते हैं। तो ये पांचों के नाम मैं यहाँ पर लिख दी हूँ, आप लोग लिख लीजिएगा, ठीक है। आगे देखिए, चार नंबर सवाल है, sauyedmohammadjafri का मुख्तसर तारुफ़ पेश कीजिए। तो ये आप लोग खुद से भी लिख सकते हैं। sauyedmohammadjafri का तारीफ़ और तौसीफ़ बयान करना है, पांच सेंटेंस में आप लोग खुद से लिख सकते हैं। अब बात आती है तफसीली सवालात की, मतलब तफसील से लिखना है आप लोगों को। सबसे पहला सवाल है, sauyedmohammadjafri की मज़ाहिया शायरी पर दस जुमले लिखना है। वो मज़ाहिया शायरी, ठीक है, वो मतलब वो शेर व शायरी लिखते थे जिसको पढ़कर हंसी आए, उसके बारे में आप लोगों को बताना है कि उनकी शेर व शायरी को पढ़ने के बाद, मज़ाहिया शेर व शायरी को पढ़ने के बाद मज़ा आता है कि नहीं, हंसी आता है कि नहीं, मतलब वो कैसे अपने शेर मज़ाहिया शेर व शायरी को लिखा करते हैं, ये आप लोगों को बताना है। तो दस जुमले में बताना है। दूसरा सवाल है, उर्दू के मज़ाहिया व तंज़िया शायरी से मुतालिक आप जो जानते हैं लिखिए।
उर्दू के मज़ाहिया शायरी और तंज़िया शायरी बताना है। मज़ाहिया शायरी में अंतर है, ये ऐसा शेर व शायरी है जिसको पढ़कर हंसी और मज़ा आता है, और तंज़िया शायरी ऐसा शेर व शायरी है जिसमें गुफ्तगू के दौरान, कन्वर्सेशन के दौरान ऐसी बात कह दिया जाए कि उसके पढ़ने वाले या फिर सुनने वाले लोगों को मज़ा आए, हंसी आए। ठीक है, तो ये दोनों अंतर समझना आप लोगों के लिए ज़रूरी है। आगे देखिए 3 नंबर और लास्ट सवाल है, इस्म मारफ़ा और इस्म नकरा की तारीफ़ कीजिए और मिसालें दीजिए। इस्म मारफ़ा और इस्म नकरा नहीं उर्दू ग्रामर का टॉपिक है जो मैं ऑलरेडी उर्दू ग्रामर में पढ़ा चुकी हूँ, बहुत ही अच्छे तरीके से पढ़ाई हूँ। अगर आप लोग जाकर देख लेते हैं ना तो इस्म मारफ़ा और इस्म नकरा बहुत अच्छे तरीके से आप लोगों को समझ में आ जाएगा। इसी चैनल के प्लेलिस्ट में है वो, उर्दू ग्रामर के प्लेलिस्ट से सेव आप लोग जाकर वहाँ पर देख सकते हैं, या फिर आप लोग यूट्यूब पर सर्च भी करेंगे ना इस्म नकरा बाई Muskaan Ma'am या फिर इस्म मारफ़ा बाई Muskaan Ma'am तो आ जाएगा। ठीक है, आप लोग देख लीजिएगा, इन दोनों टॉपिक को आप लोग कवर कर लीजिएगा, समझ लीजिएगा, क्योंकि एग्जाम में क्वेश्चन पूछ देता है। ठीक है, तो इसी के साथ आप लोगों का चैप्टर नंबर 22 कंप्लीट होता है। अब नेक्स्ट वीडियो में हम लोग चैप्टर नंबर 23 को स्टार्ट करेंगे और भी बेहतर तरीके से उसको कंप्लीट करेंगे। यहाँ तक स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं, ले लीजिए फटाफट स्क्रीनशॉट। तो यहाँ तक समझ में आ गया। इस चैप्टर से रिलेटेड कोई भी कंफ्यूजन हो आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर तो बनता है, लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए अपने पड़ोसियों के पास, अपने दोस्तों के पास, और हाँ चैनल को सब्सक्राइब कर कर रखिए ताकि जो भी मैं वीडियो अपलोड करूँ आप तक सबसे पहले पहुँचेगी। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट चैप्टर के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।